नमस्कार दोस्तों, आपका अपना चैनल Studyhub2.0 में आपका स्वागत है। आज हम विज्ञान वरदान या अभिशाप निबंध के बारे में पढ़ेंगे। यह यूपी बोर्ड एग्जाम में अवश्य पूछता है, आप इसे जरूर ही लिख लेना और याद भी कर लेना। विज्ञान वरदान या अभिशाप यह निबंध निम्नलिखित शीर्षकों पर भी पूछा जा सकता है। जैसे कैसे पूछेगा यह, विज्ञान से विकास और विनाश अथवा विज्ञान की प्रगति अथवा मानव जीवन में विज्ञान का योगदान, ऐसे भी पूछ सकता है। और दूसरा कैसे पूछेगा, विज्ञान की देन अथवा विज्ञान और मानव अथवा विज्ञान जीवन का महत्व, ऐसे भी पूछ सकता है। और तीसरा कैसे पूछ सकता है, विज्ञान के बढ़ते चरण अथवा विज्ञान से लाभ व हानि अथवा विज्ञान के विकास की आधारशिला, ऐसे भी पूछ सकता है। हम इसके रूपरेखा के बारे में जैसे प्रस्तावना, विज्ञान क्या है, विज्ञान के बढ़ते कदम, यह हेडिंग डाल डालकर हम लिखेंगे और पढ़ेंगे और इसको याद भी जरूर करेंगे। विज्ञान से हानियाँ उपसंहार। प्रस्तावना, हेडिंग है पहला प्रस्तावना। वर्तमान युग विज्ञान का युग है। आदि काल से लेकर वर्तमान तक मनुष्य ने जितनी भी प्रगति की है वह सब विज्ञान के ही देन है। हम सब भली भांति जानते हैं कि आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है। जैसे जैसे मनुष्य की आवश्यकताएं बढ़ती जा रही है वह नए नए आविष्कार करता जा रहा है और आगे भी करता जाएगा। प्राचीन काल में असंभव समझने जाने वाले तथ्यों कार्यों को विज्ञान ने आज संभव कर दिखाया है। छोटी सी सुई से लेकर हवाई जहाज तक सभी विज्ञान ही देन है। आगे चलकर कई ऐसे आविष्कार भी होने हैं, हो सकता है जिनके बारे में हम सभी ने अभी तक विचार भी न किया हो। विज्ञान ने वास्तव में हमें बहुत कुछ दिया है जिसके हम सदा ऋणी रहेंगे। विज्ञान से मानव को असीमित शक्ति प्राप्त हुई है। आज मनुष्य विज्ञान की सहायता से पक्षियों की भांति आसमान में उड़ सकता है, गहरे से गहरे पानी में सांस ले सकता है, पर्वतों को पर्वतों को लांघ सकता है तथा कई मीलों की दूरियों को चंद घंटों में पार कर सकता है। विज्ञान क्या है? विज्ञान क्या है? विज्ञान दो शब्दों से मिलकर बना है, वी प्लस ज्ञान। वी का अर्थ है विशेष और ज्ञान का अर्थ है जानना। इस प्रकार किसी विशेष को जानना है विज्ञान है। दूसरे शब्दों में कहते हैं विशिष्ट प्रकार का ज्ञान ही विज्ञान है। विज्ञान ने आज हमारे जीवन को बदल कर रख दिया है। मनुष्य जीवन को बहुत ही सुविधाजनक बना दिया है। अतः यह कहना अतिशयोक्ति नहीं है, नहीं होगा, विज्ञान किसी वरदान से कम नहीं है। विज्ञान के बढ़ते कदम। विज्ञान की वजह से मनुष्य का जीवन बहुत आरामदायक हो गया है। इसमें हमारे समय की बचत भी की है।
पहला, गृह कार्यों में विज्ञान की सहायता से हमारा घरेलू जीवन भी सुखमय हो गया है। आज घरों में heater, refrigerator, television, radio, tape recorder, telephone, scooter आदि वस्तुएँ आ गई हैं। गृहिणियों के अनेक कार्य आज विज्ञान की सहायता से मिनटों में हो जाते हैं। यातायात के क्षेत्र में दो पहिए की गाड़ी से शुरू हुआ सफ़र अंतरिक्ष तक पहुँच गया है। हमने कई महीनों के सफ़र को मिनटों में तय कर लिया है। विज्ञान के आविष्कार का प्रत्यक्ष उदाहरण हमारे सामने के बुलेट ट्रेन, हवाई जहाज़ के माध्यम से हम मीलों का सफ़र मिनटों में तय कर, कर लेते हैं। आज विज्ञान ने जल, थल, आकाश तीनों की दूरियों को माप लिया है। जल में बड़े बड़े जहाज़, थल व बुलेट ट्रेन और हवाई हवा में हवाई जहाज़, हेलीकॉप्टर ने मीलों की दूरियों को समेट दिया है। दूसरा है संचार के क्षेत्र में। संचार के क्षेत्र में विज्ञान ने तेज़ी से प्रगति की है। एक जी से शुरू हुआ यह सफ़र फाइव जी तक पहुँच चुका है। इंटरनेट आकाश की गति से पंख लगाकर उड़ने की तत्पर है। इंटरनेट की स्पीड आज इतनी है जिसकी कभी कल्पना भी नहीं की थी। वीडियो कॉल, वर्चुअल कॉल विज्ञान की वजह से ही संभव हुआ है। तीसरा, शिक्षा के क्षेत्र में। शिक्षा के क्षेत्र में विज्ञान ने कई आविष्कार किए हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, रोबोट के आ, आ जाने से स्कूलों में पढ़ाने के तरीकों में बदलाव आया। वर्चुअल तकनीकी के माध्यम से आज कठिन विषयों को भी आसानी से पढ़ाया जा रहा है। चौथा है मनोरंजन के क्षेत्र में। मनोरंजन करना इंसान की स्वाभाविक प्रकृति होती है। मनोरंजन के क्षेत्र में विज्ञान ने अपना बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया है। विज्ञान की तकनीकी के साथ मनोरंजन के साधनों में भी प्रगति हुई है। चलचित्र, वीडियो, दूरदर्शन, खेल आदि भी आदि सभी मनोरंजन के आधुनिक और वैज्ञानिक साधन हैं। पांचवा, चिकित्सा के क्षेत्र में। चिकित्सा के क्षेत्र में तो विज्ञान ने आश्चर्यजनक चमत्कार किए हैं। आज दुर्लभ से दुर्लभ बीमारी का इलाज भी विज्ञान ने ढूंढ निकाला है। आज चिकित्सा बहुत आराम से आसान हो गया है। आज चिकित्सा बहुत आसान हो गया है। एक्सरे मशीन की सहायता से शरीर के अंदर के भागों का रहस्य जान रहस्य जान सकता है। शरीर के किसी भी भाग का ऑपरेशन किया जाना संभव है। लेजर के आविष्कार से बिना चीरफाड़ के ऑपरेशन किए जा सक जा रहे हैं। अंग प्रत्यारोपण की सुविधा आज विज्ञान की वजह से संभव हो गई। रक्तदान, प्लास्टिक सर्जरी और प्लास्टिक सर्जरी जैसे दुर्लभ कार्य आज विज्ञान की वजह से संभव है। स्मार्टफ़ोन पर बैठे ही अपना इलाज करवा कर दवाइयों का होम डिलीवरी भी करवा सकते हैं। इसने समय और पैसे दोनों की बचत की है। विद्युत विज्ञान ने मनुष्य को भाप, खनिज तेल, कोयला व बिजली को असीमित शक्ति के रूप में प्रदान किया है। बिजली के आविष्कारों ने चारों तरफ़ चकाचौंध कर दिया है। बिजली एक तरफ तो हमें शक्ति देती है तो दू, दूसरी तरफ रोशनी देकर रात को नींद की तरह बना देती है। आज के समय में बिजली ने मनुष्य का बहुत कल्याण किया है। छठा, कंप्यूटर के क्षेत्र में आज हर कोई कंप्यूटर चलाना और उस पर काम करना जानता है। ऐसा कोई क्षेत्र नहीं रहा जो कंप्यूटर से अछूता हो। विज्ञान का सबसे बड़ा आविष्कार तो स्मार्टफोन है, जो आज हर आम आदमी की पहुँच में है, जिसकी वजह से घर बैठे आप शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं, जो चाहे सीख सकते हैं, घर बैठे बिजनेस शुरू कर सकते हैं या दुनिया भर की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। यह ऐसा अद्भुत चमत्कार है जिसने असंभव को संभव बना दिया। कंप्यूटर में भी दिन प्रतिदिन कई तकनीकियों के आ जाने से हमारा काम और भी तेज़ी से कम समय में सुविधा पूर्वक हो जाता है। अंतरिक्ष में, अंतरिक्ष के क्षेत्र में अब अंतरिक्ष कोई अनजान विषय नहीं रहा। धीरे धीरे विज्ञान की मदद से अंतरिक्ष में रहस्यों से पर्दा उठ रहा है। विज्ञान के माध्यम से आज अंतरिक्ष के सारे रहस्यों को वैज्ञानिक सुलझा रहे हैं। भारत का मंगलयान, चंद्रयान जैसे मिशन अंतरिक्ष की तरफ बढ़ते इंसानों के कदम की पदचाप है। सुरक्षा के क्षेत्रों में आज ड्रोन, सीसीटीवी कैमरे, पासवर्ड, वर्चुअल ताले आ आ जाने से सुरक्षा के क्षेत्र में कई सारे बदलाव हुए हैं। कृषि के क्षेत्र में, कृषि के क्षेत्र में नवीन वैज्ञानिक आविष्कार ने कृषि उत्पादन में वृद्धि की है, साथ ही साथ कार्यों को आसान बना दिया है। ट्रैक्टर और नवीनतम आधुनिक उपकरणों के आ जाने से खेती और भी सरल और सहज हो गई है। विज्ञान से हानियाँ, विज्ञान से हमें क्या क्या हानियाँ होती हैं? विज्ञान ने यदि हमारे जीवन को सर्व सुलभ बनाया है तो वहीं कई सारी समस्याएँ भी उत्पन्न की हैं। पहला, दुर्लभ बीमारियाँ। आजकल इतनी दुर्लभ तरीके की बीमारियाँ उत्पन्न हो रही हैं जिनका पहले कभी नामो निशान नहीं था। कोरोना वायरस इसका प्रत्यक्ष उदाहरण है। पहले इस तरह का कोई वायरस नहीं था। खेतों में हानिकारक रासायनिक पदार्थों के छिड़काव से उत्पन्न तो बढ़ उत्पादन तो बढ़ रहा है, लेकिन फसल में वह पोषक तत्व और वह शुद्धता नहीं रही और इस वजह से कई बीमारियाँ उत्पन्न हो रही हैं। दूसरा, ग्लोबल वार्मिंग। वृक्षों की अंधाधुंध कटाई से, बढ़ते औद्योगिकरण से वातावरण में बहुत ही तेज़ी से परिवर्तन हो रहे हैं। ग्लेशियर पिघल रहे हैं, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, जल स्रोतों की कमी हो रही है और तो और वृक्षों की कमी से प्राणवायु ऑक्सीजन में भी कमी आ रही है। पर्यावरण प्रदूषण के बढ़ते स्तर के कारण।
अनेक प्रकार की बीमारियां उत्पन्न हुई हैं। तकनीकी के अत्यधिक निर्भरता, तकनीक तकनीक पर अत्यधिक निर्भरता के कारण भी कई संकट उत्पन्न हुआ है। यदि आज के समय में इंटरनेट बंद हो जाए तो कई करोड़ों लोग बेरोजगार हो जाएंगे, क्योंकि हमने खुद को विज्ञान पर इतना अधिक निर्भर कर लिया है कि अब उसके बिना हमारी अर्थव्यवस्था नहीं चल सकती। विज्ञान ने जहाँ एक और कई सुविधाएं दी हैं तो कई समस्याएं भी पैदा की हैं। तकनीक के तकनीक ने जहाँ कई कार्यों को आसान बनाया है, वहीं हमें असली भी बना आलसी भी बना दिया है। आज हर को हर छोटे से छोटे काम के लिए हम तकनीक पर निर्भर हो गए हैं। चाहे घर में खाना बनाना हो, कपड़े धोना हो या मनोरंजन, हर चीज़ के लिए हमें तकनीक की आवश्यकता होती है। चौथा है मोबाइल एडिक्शन। कोरोना काल में हम सभी घर पर बंद हो गए थे और इस वजह से छोटे छोटे बच्चे छोटे बच्चों से लेकर बुजुर्ग तक का स्क्रीन टाइम काफ़ी बढ़ गया था। इस वजह से बच्चे मोबाइल स्क्रीन के आदी हो चुके हैं, जिस वजह से बचपन से ही आंखों पर चश्मा लग गया है और मोबाइल एडिक्शन के कारण चिड़चिड़ापन, अत्यधिक क्रोध आना, भूख ना लगना, ध्यान केंद्रित ना होना हो पाना जैसी कई समस्याएं पैदा हुआ है। इन इन सब वजह से आज मनुष्य खुद की बनाई तकनीकी की वजह से परेशान ही हो रहा है। उपसंहार, इसका हम संहार कैसे करेंगे? इस प्रकार हम देखते हैं कि जिस प्रकार की जिस प्रकार हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, उसी प्रकार विज्ञान के भी दो पहलू हैं। एक सकारात्मक पक्ष जिससे हमने बहुत कुछ अर्जित किया है, तो वही नकारात्मक पक्ष जहां हमने बहुत कुछ खोया है। अंग्रेजी में कहावत है, science is a good servant but a dad but a bad master. अर्थात विज्ञान एक अच्छा नौकर तो है किंतु एक बुरा मालिक है। यदि हमने विज्ञान का सही तरीके से इस्तेमाल किया तो यह हमारे भविष्य में भी लाभदायक होगा, किंतु यदि हमने तकनीक की तकनीक को खुद के ऊपर हावी होने दिया तो वह दिन दूर नहीं जब हम इसके पूरी तरह गुलाम बन जाएंगे। धन्यवाद दोस्तों, बस इतना ही। आप इसे लाइक करें, शेयर करें और, और अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि वो भी इस वीडियो को देख सकें और समझ सकें। जय हिंद, जय भारत।